जय हिंद प्यारे दोस्तों, Appliedstudy में आपका स्वागत है। पिछले क्लासेस में हम लोगों ने कुछ टॉपिक को कवर करा था। आई होप कि आप लोगों ने उसको अच्छे से रिवीजन किया होगा और जो भी मैंने समझाया है उसे समझने की कोशिश की होगी। पिछले क्लासेस में जो मैंने पढ़ाया है वो क्या पढ़ाया था आप लोगों को कुछ याद है? तो चलिए मैं बताता हूँ आपको पिछले क्लासेस में क्या हुआ था। पिछले क्लासेस में हम लोगों ने देखा Cell का EMF and battery, Wheatstone bridge को देखा हम लोगों ने कैसे इसको Solve करते हैं, व्हीटस्टोन ब्रिज का कहाँ कहाँ यूज करते हैं, किरचॉफ्स लॉ देखा, Kirchhoff's current law, Kirchhoff's voltage law, battery and battery के नीड्स, ये सारे टॉपिक को हम लोगों ने पिछले क्लासेस में कवर करा। आज के क्लासेस में हम लोग इसके आगे देखेंगे कि हम लोग और भी क्या बेसिक क्या हम लोग जान सकते हैं वो हम लोग इस बेसिक क्लास में देखेंगे। तो अभी तक जिन लोगों ने इस वीडियो को शेयर नहीं किया है वो जल्दी से जल्दी जितना हो सके शेयर करें, और जो लोग हमारे चैनल में नए जुड़े हैं वो जल्दी से जल्दी Subscribe कर लें और बेल आइकन पे क्लिक कर दें ताकि आने वाले जितने भी वीडियोस हैं उससे आप अपडेट रहें और अपने प्रिपरेशन को मजबूत बना सकें। आप चाहे किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करते हो, आप Appliedstudy को Subscribe करें और आप देखेंगे कि आप अपने आप को धीरे-धीरे इंप्रूव पाएंगे अपने Study में, अपने सोचने के तरीके में, और एग्जाम कैसे क्रैक करते हैं वो अपने माइंड को आप सेट कर पाएंगे। तो चलिए फिर आगे हम लोग जानते हैं कि इस आज के क्लासेस में हम लोग क्या देखेंगे। तो यहाँ देखिए हम लोग Battery और Battery के नीड को देखेंगे। वो इसमें क्या था, पिछले क्लासेस में हम लोगों ने सीरीज पैरेलल और सीरीज पैरेलल के ग्रुप में जो देखने वाली चीज थे वो हम लोग देखे नहीं थे। तो आज जो है इस क्लासेस में हम लोग देखेंगे series parallel, series parallel group. तो चलिए फिर पहले हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं सीरीज ग्रुप से। जो भी Cell है हमारे पास उसको हम लोग सीरीज में क्यों लगाते हैं वो हम लोग जान लेते हैं। कभी Cell को हम लोग सीरीज में लगाते हैं, कभी पैरेलल में लगाते हैं, कभी सीरीज को हम लोग, कभी, अ, Cell को सीरीज एंड पैरेलल के ग्रुप में हम लोग लगाते हैं। तो पहला हम लोग जान लेते हैं कि सीरीज जो है, अ, Cell को जो है सीरीज में हम लोग क्यों लगाते हैं। तो यदि हम लोग देख लें कि एक Cell जो है हम लोगों को क्या, कितना voltage देता है, 1.5 वोल्ट देता है, और current क्या देता है, वन बाय एट एम्पियर, यानी एट एम्पियर अगर हम लोगों का उस Cell का current है तो उसमें से एक एम्पियर ही हम लोगों को मिलेगा, वन बाय एट ही मिलता है, यानी एट में से हम लोगों को एक, एक एम्पियर ही current मिलेगा। तो अगर हम लोगों को, अगर जो भी voltage हम लोगों को मिल रहा है, मान लो कि एक Cell में हम लोग 1.5 वोल्ट मिल रहा है, तो अगर एक 1.5 वोल्ट से अगर हम लोगों को ज़्यादा voltage चाहिए तो हम लोग क्या करते हैं, तब इस कंडीशन में हम लोग क्या करेंगे कि नंबर ऑफ सेल्स को जो है हम लोग सारे को सीरीज में कनेक्ट कर देंगे। आप देखे होंगे कि किसी टॉर्च में उसमें देखे होंगे Cell कुछ इस तरह से कनेक्टेड रहता है, 3 Cell होगा या 4 Cell होगा, इस तरह से कनेक्टेड रहता है। तो ये देखिए सीरीज में कनेक्टेड है, यानी इसका पॉजिटिव इसके नेगेटिव से, इसका पॉजिटिव इसके नेगेटिव से, और ये पॉजिटिव निकल गया, ये नेगेटिव निकल गया, यहाँ पे जो है हम लोग एक बल्ब लगा दिए, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग सीरीज को कनेक्ट करते हैं। सीरीज को, सीरीज को कनेक्ट करने का मतलब ये है कि हम लोग को मैक्सिमम से मैक्सिमम voltage मिल सके, ठीक है। सीरीज में क्या होता है, सीरीज में देखा होंगे कि current सेम होता है लेकिन voltage डिफरेंट डिफरेंट होता है। हम लोग को चाहिए मैक्सिमम voltage, तो सीरीज में current सेम हो गया तो Series connection में हम लोगों को मैक्सिमम voltage मिलता है, ठीक है। इसलिए हम लोग Cell को सीरीज में कनेक्ट करते हैं। इतना समझ गए। आगे हम लोग कुछ देख लेते हैं। ये पॉइंट देखिए, नेक्स्ट पॉइंट में दिया हुआ है, ये नेक्स्ट पॉइंट में बताया गया है कि सीरीज को कैसे कनेक्ट करते हैं। तो पहला Cell का जो नेगेटिव टर्मिनल होता है, मान लीजिए ये एक Cell हो गया, तो ये पॉजिटिव टर्मिनल हो गया और यहाँ एक नेगेटिव टर्मिनल हो गया। तो इस Cell के नेगेटिव टर्मिनल में हम लोग दूसरे Cell के पॉजिटिव टर्मिनल को कनेक्ट करेंगे, ठीक है। ये पॉजिटिव टर्मिनल हो गया और ये नेगेटिव, और ये दूसरे Cell के नेगेटिव टर्मिनल से तीसरे Cell के पॉजिटिव टर्मिनल को हम लोग कनेक्ट, और ये इस तरह से पॉइंट हम लोग यहाँ से निकाल के हम लोग, तो ये हो गया Cell को सीरीज में कनेक्ट करने का तरीका। अब चलिए इस सर्किट को हम लोग कुछ Solve कर लेते हैं। इस सीरीज सर्किट में हम लोग कैसे voltage निकालेंगे, कैसे हम लोग resistance निकालेंगे, टोटल सर्किट current कैसे निकालेंगे, वो हम लोग देखें। तो देखिए आपके स्क्रीन में दिखता होगा कि ये एक सर्किट है। इस सर्किट में नंबर ऑफ सेल्स जो है वो सीरीज में कनेक्टेड है, यहाँ देख सकते हैं, और एक एक्सटर्नल resistance जो लोड, लोड के तौर पे हम लोग यूज कर रहे हैं वो आर है। तो इसको हम लोग कैसे Solve करेंगे? तो अगर किसी भी सर्किट में हम लोग टोटल ईएमएफ निकालना है तो वो क्या करेंगे? तो ये हम लोग का सिर्फ सीरीज सर्किट है। तो सीरीज सर्किट में मान लेते हैं अगर हम लोग चार Cell को हम लोग सीरीज में लगाएं, यहाँ मान लेते हैं इसके बीच में चार Cell लगा हुआ है, तो नंबर ऑफ Cell क्या हो गया, नंबर ऑफ Cell हो गया चार, और एक Cell का ईएमएफ मान लेते हैं हम लोग 1.5 वोल्ट। तो टोटल ईएमएफ क्या हो गया उस सर्किट का, टोटल ईएमएफ जो हो गया निकल के आया वो हो गया 6 वोल्ट, ठीक है। तो टोटल सर्किट का ईएमएफ क्या निकल के आया, 6 वोल्ट। इतना समझ गए कैसे हम लोग ईएमएफ निकालते हैं। एन का मतलब हो गया नंबर ऑफ सेल्स जो कि सीरीज में लगा हुआ है, चाहे जितना भी हो, चार हो, पांच हो, दस हो, जितना हो, वो नंबर ऑफ Cell यहाँ लिख देंगे। और ई मतलब हो गया ईएमएफ, एक Cell का ईएमएफ हम लोग लिखेंगे जो एक Cell का ईएमएफ कितना है। इतना समझ गए। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे इंटरनल resistance Battery कैसे निकाल। कोई भी Cell ले लीजिए, चाहे छोटा हो या बड़ा हो, तो इंटरनल resistance कैसे निकालेंगे। नंबर ऑफ Cell जो था वो चार था, चार हो गया नंबर ऑफ Cell, और एक Cell में, ठीक है, एक ओम है, तो टोटल इंटरनल resistance क्या हो जाएगा, टोटल इंटरनल resistance हो जाएगा फोर इंटू एक Cell का इंटरनल resistance वन ओम, यानी हो गया फोर ओम। टोटल जो voltage ड्रॉप होगा वो फोर ओम में होगा, तो टोटल इंटरनल resistance कितना हो गया, चार ओम हो गया। ये टोटल सर्किट का ये इस इतना ही का हम लोग जो है निकाले हैं इंटरनल resistance, ठीक है। अब जान लेते हैं हम लोग टोटल सर्किट का resistance. ये एक resistance हो गया और यहाँ पर कुछ इंटरनल resistance हुआ होगा, ये दोनों को हम लोग जोड़ देंगे, तो ये external resistance load resistance R हो गया, इसमें हम लोग इस resistance को जोड़ देंगे, यानी नंबर ऑफ Cell चार था और एक इंटरनल, एक Cell का इंटरनल resistance था आपका एक ओम, तो निकल के आ गया कितना, पांच ओम निकल के आ गया। तो इसका मान लेते हैं हम लोग, मान लीजिए एक्सटर्नल resistance हम लोग मान लेते हैं टेन ओम प्लस पांच ओम, तो टोटल सर्किट resistance क्या हो गया पंद्रह ओम। तो टोटल सर्किट का resistance हम लोग को निकल के आ गया है पंद्रह ओम, ठीक है। टोटल सर्किट resistance हम लोग निकाल लिए। अब जान लेते हैं हम लोग कि टोटल, टोटल सर्किट current कैसे हम लोग निकालेंगे। तो current निकालने के क्या होता है, एक फॉर्मूला होता है V is equal to I into R होता है। तो current निकालने के लिए I is equal to V by आर। इस तरह से निकालेंगे। टोटल सर्किट करंट को निकालने के लिए I is equal to total circuit का voltage, टोटल सर्किट का resistance. तो नंबर ऑफ सेल कितना हो गया, चार हो गया, और एक का ईएमएफ मान लेते हैं हम लोग 1.5 वोल्ट, ठीक है। और एक्सटर्नल resistance हम लोग क्या माने थे, 10 ओम प्लस इंटरनल resistance कितना निकला था, इंटरनल resistance निकल के आया था 4 ओम। तो इसको जब हम लोग Solve करेंगे तो निकल के आएगा six by fourteen, three by seven ampere निकल के आएगा, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग सीरीज सर्किट को Solve करेंगे। voltage ऐसे निकालेंगे, Battery का इंटरनल resistance ऐसे निकालेंगे, टोटल सर्किट resistance कुछ इस तरह से फॉर्म, इस फॉर्मूला को लगा के निकालेंगे और टोटल सर्किट के करंट को इस ये फॉर्मूला लगा के हम लोग निकालेंगे। नेक्स्ट चलते हैं, सीरीज सर्किट में क्या होता है, करंट सेम होता है। अगर सीरीज सर्किट में हम लोग को मैक्सिमम करंट चाहिए तब हम लोग को क्या करना चाहिए, तो सीरीज सर्किट में करंट जो फ्लो कर रहा है वो आई करंट फ्लो कर रहा है। अगर हम लोग को मैक्सिमम करंट चाहिए तो क्या करेंगे कि जो लोड resistance होता है, यहाँ देखिए लोड resistance, ये आर लोड resistance जिसको हम लोग बोलते हैं, वो बहुत ज़्यादा उसको हाई कर देंगे इंटरनल resistance से। जो इंटरनल resistance Battery का होता है उससे बहुत ज़्यादा हाई कर देंगे। जैसे हम लोग माने थे अभी इंटरनल resistance क्या था, इंटरनल resistance था आपका चार ओम और एक्सटर्नल resistance क्या निकल के आया था, दस ओम। जिस सर्किट में अगर एक्सटर्नल resistance बहुत ज़्यादा है इंटरनल resistance के कंपैरिजन में, तो उसमें मैक्सिमम करंट फ्लो करेगा, ठीक है। तो वहां पर हम लोग देख लिए कि हम लोग मैक्सिमम voltage भी निकाल लिए और हम लोग ये करके एक्सटर्नल resistance को बहुत ज़्यादा हाई करके हम लोग मैक्सिमम करंट भी निकाल लिए, ठीक है। आगे चलते हैं, अगर सेल को हम लोग पैरेलल ग्रुप में अगर कनेक्ट करते हैं तो क्या होता है वो हम लोग जान लेते हैं। मान लीजिए बहुत सारा सेल है, अगर उसी सेल को हम लोग सारे सेल को अगर पैरेलल में कनेक्ट करते हैं तो क्या होगा करंट, क्या होगा voltage, क्या resistance निकल के आएगा, टोटल सर्किट करंट क्या होगा वो हम लोग जान लेते हैं। सीरीज में क्या हम लोगों ने देखा, अगर सीरीज सेल में, सीरीज सेल हम लोग इसलिए कनेक्ट करते हैं ताकि हम लोग को मैक्सिमम voltage मिल सके, लेकिन पैरेलल हम लोग किस लिए कनेक्ट करते हैं, पैरेलल कनेक्ट करते हैं क्योंकि ज्यादा करंट चाहिए, पैरेलल में ज्यादा करंट और सीरीज में ज्यादा voltage. तो तो याद रखिए अगर हम लोग को ज्यादा voltage चाहिए तो सीरीज कनेक्शन करेंगे, अगर हम लोग को ज्यादा करंट चाहिए तो parallel connection करेंगे। सेल कनेक्ट किए या फिर चार सेल या पांच सेल, जितना भी सेल को हम लोग कनेक्ट किए तो वो सारा का voltage जो होगा वो सेम voltage मिलेगा parallel connection में, लेकिन करंट अलग अलग होगा। तो इसलिए हम लोग सेल को पैरेलल में कनेक्ट करते हैं ताकि voltage हम लोग को सेम मिले और करंट जो है वो मैक्सिमम मिले मिले। मान लीजिए हम लोग के पास तीन सेल है, तो parallel connection किस तरह करेंगे, parallel connection करेंगे, ये तीनों का जो पॉजिटिव है वो तीनों को एक तरफ कनेक्ट कर देंगे और ये तीनों का नेगेटिव जो है वो तीनों का नेगेटिव एक तरफ हम लोग कनेक्ट कर देंगे। ये कनेक्शन हो गया और इससे हम लोगों को पॉजिटिव निकल के आ गया और इससे हम लोगों को नेगेटिव निकल के आएगा। अब जो है इसके बीच हम लोग लोड लगा के हम लोग यूज कर सकते हैं। तो इसमें क्या होगा कि हम लोगों को मैक्सिमम करंट मिलेगा लेकिन voltage रेटिंग जो होगा वो सेम होगा, कांस्टेंट voltage रेटिंग मिलेगा हम लोगों को। तो इस तरह से कनेक्ट करके हम लोग parallel connection कर सकते हैं। तो ये जो कनेक्शन किया हुआ है, यहाँ देखिए नंबर ऑफ सेल जो है वो नंबर ऑफ सेल आपको रो में दिखेगा, नंबर ऑफ सेल जो है वो एम रो में कनेक्टेड है। मान लेते हैं कि तीन रो है, एक दो तीन रो है, तो सेल एक रो में एक सेल, दूसरा रो में एक सेल और तीसरा रो में एक सेल, ठीक है। ये तीनों जो है वो सेल में कनेक्टेड है, ठीक। तो इसका टोटल सर्किट का ईएमएफ क्या हो गया, एक रो में एक ईएमएफ, यानी एक Cell, दूसरे रो में एक Cell और तीसरे रो में एक Cell, यानी एक रो में एक ईएमएफ हो गया, दूसरे रो में दूसरा ईएमएफ और तीसरे रो में तीसरा ईएमएफ। लेकिन voltage रेटिंग जो है वो पैरेलल में सेम होगा, कुछ इसका इंटरनल resistance होगा, कुछ इसका इंटरनल resistance होगा, कुछ इसका इंटरनल resistance होगा, ठीक है। देख रहे हैं कि ये जो है सारे जो है वो रोज में कनेक्टेड है, ठीक। तो टोटल सर्किट का ईएमएफ कैसे निकालेंगे वो हम लोग देख लेते हैं। पहले हम लोग देख लेते हैं कि इस पैरेलल सर्किट में हम लोग इंटरनल resistance, Battery का जो है इंटरनल resistance वो कैसे निकालते। तो मैंने बताया था पैरेलल सर्किट में इक्विवेलेंट resistance कैसे निकालते हैं। तो one by R equivalent is equal to one by R one plus one by R two plus one by R three, इस तरह करके डॉट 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 जितना आप निकालना चाहें वो आप निकाल सकते हैं। तो उसी तरह यहाँ भी हम लोग Solve करेंगे। यहाँ देखेंगे कि पैरेलल सर्किट में इंटरनल resistance निकालने के लिए कुछ इस तरह है, one by R P is equal to यहाँ का internal resistance one by R plus यहाँ का इंटरनल resistance प्लस यहाँ का इंटरनल resistance प्लस जितना रो है उतना internal resistance one by R करके लिखते जाएंगे। तो यहाँ देखेंगे कि नीचे का जो आर है वो हम लोग कुछ एज इट इज लिख लेंगे आर को, और ऊपर का जो है वन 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 करके उस तरह का एम नंबर ऑफ वन तक जोड़ देंगे। One by R R P जो निकल के आएगा वो equal to M by R हो जाएगा। तो इसी को हम लोग क्या करते हैं, आर पी को जो है one by R P is equal to M by R हो गया। इसको क्या करेंगे हम लोग, उल्टा कर देंगे। वन बाय आर है तो इसको उल्टा कर देंगे, तो लिखेंगे R P is equal to R by M, ठीक है। तो अगर इंटरनल resistance निकालना है पैरेलल सर्किट में तो लिखे लिखेंगे R P is equal to internal resistance का वैल्यू, एक इंटरनल एक Cell का इंटरनल resistance का value by number of row कितना है। मान लेते हैं कि एक Cell का इंटरनल resistance एक एक ओम है और एम नंबर ऑफ Cell मान लेते हैं हम लोग जो है वो चार नंबर ऑफ Cell है, तो टोटल कितना निकल के आएगा, निकल के आएगा जीरो पॉइंट टू फाइव, इतना ओम निकल के आएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, अब हम लोग जान लेते हैं इतना ये टोटल Cell का इंटरनल resistance क्या है। अब हम लोग जान लेते हैं टोटल सर्किट का resistance क्या है। तो लोड हम लोग का क्या लगा हुआ है, आर, आर लोड है, Cell का resistance हो गया आर पी। तो जब इसको हम लोग एड ऑन करेंगे तो ये निकल के आएगा आर प्लस आर पी का जगह पे हम लोग आर बाय एम लिख देंगे। अब जब इसको Solve करेंगे तो जो निकल के यहाँ पे आएगा वो हो गया टोटल सर्किट का resistance. आर पी से हम लोग को निकल के आया टोटल Cell का resistance, और ये एक्सटर्नल resistance प्लस आरपी यानी आर बाय एम, ये दोनों को जोड़ दिए तो टोटल सर्किट का resistance निकल गया। अब हम लोग टोटल सर्किट का current के बारे में बात कर लेते हैं। तो टोटल सर्किट के current को निकालने के लिए यहाँ पे देखिए I is equal to V by R होता है, I is equal to V by R होता है। तो V का जगह पे क्या एक Cell का ईएमएफ हम लोग लिख लिए, और आर जो हो मांग रहा है आर टोटल सर्किट का resistance लिखा लिखेंगे हम लोग। टोटल सर्किट का resistance क्या निकल के आया, R plus R by M.
ठीक। अब जब इसको हम लोग एलसीएम वगैरह लेके Solve करेंगे तो कुछ इस तरह का निकल के आएगा और फाइनली जो निकल के आएगा वो M into E by M into R plus R, यानी टोटल सर्किट का current निकालना है I is equal to V by R करके, तो टोटल सर्किट का voltage क्या हो जाएगा, number of row M into E M F, यानी एक Cell का E M F by number of row into load resistance plus internal resistance, एक Cell का इंटरनल resistance. इसको जब हम Solve, Solve करेंगे तो देखेंगे कि टोटल सर्किट current हम लोग का पैरेलल सर्किट में निकल गया। ठीक है, चलिए कुछ हम लोग नोट्स के बारे में देख लेते हैं। कुछ एक पॉइंट आप लोग को याद करके रखना है। इस तरह के क्वेश्चन जो है आप लोगों को इसमें से क्वेश्चन आप लोग को देखने को मिल सकता है एग्जामिनेशन में। ठीक है, तो देखेंगे कि अगर पैरेलल में कनेक्शन किया हुआ है हम लोगों का, तो वहां देखेंगे कि अगर एक्सटर्नल resistance जो है आर अगर बहुत ज़्यादा कम है इंटरनल resistance, इंटरनल resistance क्या हो गया, Battery का इंटरनल resistance, वो अगर उससे भी कम है एक्सटर्नल resistance, तो देखेंगे कि इस, इस आर resistance को हम लोग नेग्लेक्ट कर देंगे और इस आर resistance को नेग्लेक्ट करके हम लोग केवल इसको पुट करके हम लोग current निकालेंगे। तो current निकालने के लिए क्या है, I is equal to rho हो गया M into एक Cell का ई एम एफ बाय एक Cell का इंटरनल resistance. ठीक है, तो ये निकल के आएगा। तो इसके जगह पे यहाँ देखिए कि नंबर ऑफ लो रो लिख दिए into current due to one cell. One cell में क्या होता है current डालने के लिए, I is equal to V by R होता है, V by are होता है। तो एक Cell का ई एम एफ को लिख लेंगे और इंटरनल resistance को डाल देंगे, तो एक Cell का current निकल के आ गया। तो वैसे भी अगर हम लोगों को current पहले से पता है तो number of row M into जो current निकल के आएगा, इंटरनल resistance में जो current होगा वो इंटू कर देंगे, वो निकल जाएगा। अगर हम लोग को current नहीं पता है तो ये फॉर्मूला हम लोग लगा देंगे, number of row into E एक Cell का ई एम एफ बाय एक Cell का इंटरनल resistance, इससे हम लोग current निकाल लेंगे। दूसरा कंडीशन कहता है अगर एक्सटर्नल resistance, लोड resistance बहुत ज़्यादा हाई है इंटरनल resistance से, तो इस इंटरनल resistance आर को हम लोग नेग्लेक्ट कर देंगे और ये एक्सटर्नल resistance आर जो है उसको हम लोग लेके बनाएंगे। तो current निकालने के लिए क्या हो जाएगा, I is equal to number of row into E M F, एक Cell का E M F by number of row into जो एक्सटर्नल resistance है वो। तो यहाँ देखिए ये एम से ये एम कट गया तो निकल के आ गया ई बाई, तो I is equal to एक Cell का ई एम एफ बाई जो एक्सटर्नल resistance है लोड resistance वो, तो जो Solve होके निकल के आएगा वो आपका current निकल जाएगा। ये कंडीशन किस लिए, जब आर जो है आपका का वो बहुत ज़्यादा हाई हो इंटरनल resistance से, यानी लोड resistance बहुत ज़्यादा हाई हो इंटरनल resistance से। और इसमें क्या है कि लोड resistance बहुत ज़्यादा कम हो इंटरनल resistance से, यानी जो ज़्यादा है उसको रखेंगे और जो कम है उसको नेग्लेक्ट कर देंगे। ठीक है, इतना समझ गए। आगे चलते हैं। सीरीज सर्किट में क्या किए थे कि सीरीज सर्किट में मैक्सिमम current पाने के लिए हम लोग का जो एक्सटर्नल resistance है वो बहुत ज़्यादा बढ़ा दिए थे, एक्सटर्नल resistance बहुत ज़्यादा हाई कर दिए थे इंटरनल resistance से, किसमें, सीरीज में। ठीक है, और पैरेलल में हम लोग क्या करेंगे, पैरेलल, पैरेलल में अगर हम लोग को बहुत ज़्यादा current, current चाहिए तो एक्सटर्नल resistance को क्या कर देंगे, बहुत ज़्यादा लो कर देंगे इंटरनल resistance के कंपैरिजन में। यानी पैरेलल सर्किट में क्या करेंगे, जो लोड है वो बहुत ज़्यादा हम लोग कम कर देंगे इंटरनल resistance के कंपैरिजन में। तो देखेंगे कि हम लोग का जो आउटपुट निकल के आ रहा है वो मैक्सिमम जो पहले current, current था उससे बहुत ज़्यादा current हम लोग को मिल रहा है, ठीक है। तो सीरीज सर्किट में क्या था, मैक्सिमम current पाने के लिए आर जो है वो मैक्सिमम रखे थे इंटरनल resistance से, और पैरेलल के लिए हम लोग एक्सटर्नल resistance को बहुत ज़्यादा कम कर दिए इंटरनल resistance से। यहाँ दिया हुआ है, आप देख सकते हैं, ये नोट्स के तौर पे आप रख सकते हैं। External resistance should be very low as compare to internal resistance, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे series parallel group of cell, यानी सीरीज भी और पैरेलल भी, ये दोनों के मिक्सचर को देखेंगे। ये सीरीज पैरेलल ग्रुप में क्या होता है ना दोस्तों, कि अगर हम लोगों को लार्ज voltage चाहिए होता है तो हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग Series connection करते हैं, और हम लोग को लार्ज current चाहिए होता है तो हम लोग क्या करते हैं, parallel connection करते हैं। अगर इसी को हम लोग कंबाइंड कर दें तो हम लोग को मैक्सिमम current के साथ मैक्सिमम voltage भी मिलने लगेगा। कैसे? इस तरह का Cell है, मान लीजिए ये एक सीरीज सर्किट हो गया, ये दूसरा सीरीज सर्किट हो गया और ये तीसरा सीरीज सर्किट हो गया। ये तीनों देख रहे हैं आप सीरीज सर्किट है, एक दो तीन, ये तीनों सर्किट सीरीज सर्किट है। अब इस तीनों, तीनों सीरीज सर्किट को अगर हम लोग पैरेलली कनेक्ट कर देंगे तो ये ग्रुप हो गया सीरीज पैरेलल का ग्रुप। इसी को हम लोग बोलेंगे series parallel of group. Series में हम लोगों को मैक्सिमम voltage मिल जा रहा है और पैरेलल में हम लोग को मैक्सिमम current मिल जा रहा है। ओके, आगे हम लोग चलते हैं, इसके बारे में जान लेते हैं। ये मान लेते हैं ये एन नंबर ऑफ Cell जो है वो सीरीज को दर्शा रहा है कि एन नंबर ऑफ Cell जो है वो सीरीज में कनेक्टेड है, ठीक। और एम नंबर ऑफ रो यानी रो, एक रो, दो रो और ये तीसरा रो, ये M number of row connected है। यानी M number, N number of cell जो है वो नंबर ऑफ Cell सीरीज को दर्शाता है और एम नंबर ऑफ रो जो है वो पैरेलल में कितना कनेक्टेड है वो दिखाता है। और ये आर resistance जो है वो एक्सटर्नल resistance आर हो गया, लोड resistance, ठीक है। इस सर्किट के एक रो में कितना resistance है वो हम लोग जान लेते हैं। एक से यहाँ देखिए नंबर ऑफ Cell जो है वो सीरीज में कनेक्टेड है, तो नंबर ऑफ Cell कितना हो गया एन इंटू एक Cell का इंटरनल resistance मान लेते हैं आर। तो जब ये दोनों को इंटू करेंगे तो एक रो का हम लोगों को resistance पता चल जाएगा। इस तरह से हम लोग एन इंटू आर करके दूसरा पता कर सकते हैं, एन इंटू आर करके तीसरा का पता कर सकते हैं, ठीक है। अब मान लीजिए हम लोग टोटल सर्किट का resistance हम लोग को पता करना है तो हम लोग कैसे करेंगे। तो एक्सटर्नल resistance क्या हो गया आर, इसको हम लोग ऐड करेंगे किसके साथ, इसको हम लोग ऐड करेंगे नंबर ऑफ Cell जो सीरीज में है वो इंटू एक Cell का internal resistance by number of row कितना है वो हम लोग देख लेंगे।
वो इसमें पुट कर देंगे। तो जो, तो ये जो निकल के आएगा वो टोटल सर्किट का resistance आएगा। मान लीजिए एन इंटू आर है, ये निकल के आया छः ओम, ठीक है। ये कितना रो में बटा हुआ है, तीन रो में। तो इस छः ओम को अगर तीन रो में डिवाइड कर देंगे तो कितना निकल के आएगा, दो ओम। तो उसी तरह हम लोग यहाँ पर देखेंगे एक्सटर्नल resistance, एक्सटर्नल resistance के साथ क्या करेंगे, नंबर ऑफ सेल जो सीरीज में है इंटू एक का इंटरनल resistance बाई जितना नंबर ऑफ रो है वो यहाँ पे लिख देंगे। तो इंटरनल resistance जो है यहाँ पुट कर देंगे, नंबर ऑफ सेल पुट कर देंगे, इंटरनल resistance का वैल्यू पुट करेंगे, नंबर ऑफ रो जो है वो यहाँ पुट करेंगे। तो देखेंगे इसको कैलकुलेशन करेंगे तो टोटल सर्किट का resistance हम लोग को निकल के आ जाए, ठीक है। अब देखेंगे टोटल इस पैरेलल सर्किट में टोटल ईएमएफ Battery का कैसे निकालते हैं। अगर सेल है, अगर एक हम लोग सेल की बात कर रहे हैं तो उसको सेल बोलेंगे, ठीक है। अगर ग्रुप हो गया, अगर दो तीन चार अगर मान लीजिए है और चारों जो है या तो पैरेलल में कनेक्टेड है या तो सीरीज में कनेक्टेड है या सीरीज पैरेलल के ग्रुप में कनेक्टेड है। अगर ग्रुपिंग में कनेक्टेड है किसी भी तरह के सर्किट में तो उसको हम लोग Battery बोलेंगे, ठीक है। तो वही यहाँ पे बोल रहा है कि total number of EMF battery का कैसे निकालेंगे। तो नंबर ऑफ सेल जो हो गया वो लिखेंगे इनटू एक ईएमएफ का वैल्यू यहाँ लिखेंगे, तो निकल के आ जाएगा एक रो में कितना ईएमएफ है वो हम लोग को निकल के आ जाएगा। अब टोटल current हम लोग निकाल लेते हैं। टोटल current कैसे निकालते हैं, current निकालने के लिए I is equal to V by R हो गया, ठीक है। current यहाँ दिए, current हम लोग निकालना है, ठीक। और हम लोग अगर एक रो का हम लोग वैल्यू हम लोग को पता चल गया, यानी एक रो का voltage हम लोग को पता चल गया, नंबर ऑफ सेल इंटू एक सेल का ईएमएफ ये हम लोग को पता चल गया, N into E by total circuit का resistance हम लोग को इससे पता चल गया, तो वो हम लोग पुट कर दिए। I is equal to number of cell in series into एक सेल का EMF by load resistance plus N into R by M. अब जब इसका हम लोग एलसीएम निकालेंगे तो हो जाएगा M, M into R plus N into R by N into E. इस तरह से कुछ निकल के आएगा। ये अब चला जाएगा ऊपर की ओर, तो जब ये ऊपर चला जाएगा तो I is equal to, ये देखिए ये ऊपर चला गया यहाँ पे, तो हो जाएगा M into N number of cell into एक EMF का value by M into load resistance plus number of cell into internal resistance. इस तरह करके हम लोग सर्किट का current को हम लोग निकाल सकते हैं। ये बहुत इजी है, आप देख सकते हैं यहाँ पे सेल में। चलिए आगे चलते हैं, आगे कुछ और जान लेते हैं। अभी हम लोगों ने सीरीज पैरेलल के ग्रुप को देखा। अब इस सीरीज पैरेलल ग्रुप में अगर हम लोग को मैक्सिमम current चाहिए तो हम लोग क्या करेंगे, तो सीरीज में हम लोग क्या करते थे, मैक्सिमम current के लिए एक्सटर्नल resistance resistance को हम लोग बढ़ा देते थे इंटरनल resistance से, और पैरेलल में क्या किए, एक्सटर्नल resistance को कम कर दिए इंटरनल resistance में, ठीक है। लेकिन सीरीज पैरेलल ग्रुप में क्या करेंगे, जो एक्सटर्नल resistance है उसके इक्वल ही रखेंगे इंटरनल resistance, या हम लोग बोल सकते हैं कि इंटरनल resistance जितना होगा उसी के इक्वल हम लोग रखेंगे एक्सटर्नल resistance यानी लोड resistance को। तो वहां देखेंगे कि मैक्सिमम current हम लोग को मिल रहा है। तो ये एक कंडीशन हो गया मैक्सिमम current पाने का, ठीक है। आगे जब आगे बढ़ते हैं हम लोग, ये देखिए यहाँ वही पॉइंट लिखा हुआ है, in order to get a maximum current in a series parallel group of cell the external resistance R should be equal to the total resistance of the battery. यानी आपका जो एक्सटर्नल resistance आर जो है वो टोटल Cell का जो Battery जो हो जाएगा वो उसके इक्वल होना चाहिए, यानी आर जो है वो टोटल सर्किट का जो है resistance के इक्वल होना चाहिए, तो मैक्सिमम current हम लोगों को मिलेगा, जो कि मैंने शॉर्ट में आपको बताया, आर जो है equal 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 to internal resistance of the circuit. इतना समझ गए? तो चलिए इसी रिलेटेड कुछ हम लोग क्वेश्चन देख लेते हैं और क्वेश्चन को हम लोग समझने की कोशिश करते हैं, उसको हम लोग Solve करते हैं। यहाँ देखिए पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, और DC circuit usually has a has the load, ठीक है। डीसी सर्किट में जो लोड होता है वो यूजुअली क्या होता है? तो जिन्होंने पिछला वीडियो नहीं देखा है वो जाके पिछले वीडियो को अच्छे से देखिए, मैंने इसे अच्छे से ब्रीफली समझाया है, वो आप देखिए, आपको हर कुछ समझ में आएगा, ठीक है। तो इसका आंसर जो होगा वो बेसिकली जो होता है, जो जो लोड होता है डीसी सर्किट में वो resistance लोड होता है, ठीक है। तो याद रखिएगा, अगर डीसी सर्किट के बात बात करें और डीसी सर्किट में बोले कि लोड क्या होता है, तो बेसिकली जो लोड होता है वो resistance लोड होता है। तो क्वेश्चन नंबर वन का जो आंसर हो जाएगा वो वन होगा, resistance, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है the purpose of load in electrical circuit is to, जो लोड electrical सर्किट में होता है उसका पर्पस क्या है? तो कोई भी जानता है यार, अगर जो भी लोड लगा हुआ है उसका हम लोग यूटिलाइज करते हैं। लोड कितने लोड जो भी लगा हुआ और लोड लगा के इंसान करेगा क्या? जो भी इलेक्ट्रिक सर्किट जो है, इलेक्ट्रिक सर्किट हम लोग जो यूज़ करते हैं, अप्लायंसेज यूज़ करते हैं, वो हम लोग उसका यूटिलाइजेशन कर लिए, तो उसका यूटिलाइजेशन हम लोग कर रहे हैं, तो उसका एनर्जी का यूज़ कर रहे हैं। अब इसका पर्पस हम लोग इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक एनर्जी का प्रोडक्शन जो हम लोग करते हैं वो क्यों करते हैं? ताकि उसका यूटिलाइजेशन कर पाएँ। हम लोग को पागल कुत्ता थोड़ी काटा है कि हम लोग उसका जो एनर्जी है वो प्रोड्यूस करें और वेस्ट जाने दें, उसका यूटिलाइजेशन करेंगे हम लोग। तो इसलिए इसका जो आंसर होगा वो आंसर टू होगा, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री बोल रहा है electrical appliances are not connected in series because, जो electrical जो electrical अप्लायंसेस जो होते हैं ना हम लोगों के घर में, वो इतना याद रखिएगा, जो भी अप्लायंसेस हम लोगों के घर में हैं वो पैरेलली कनेक्टेड है, क्योंकि हर एक अप्लायंसेस का अलग अलग power रेटिंग है, अलग अलग current रेटिंग है। वो जितना भी अप्लायंसेस है सब अलग अलग current रेटिंग से चलता है। तो हम लोगों को पता है कि अगर हम लोग को सेम current चाहिए होता है तो सर्किट को हम लोग सीरीज में कनेक्ट करते हैं, सीरीज में कनेक्ट करते हैं। और अगर हम लोग को डिफरेंट current रेटिंग चाहिए होता है तो सर्किट को हम लोग पैरेलल में कनेक्ट करते हैं। तो अप्लायंसेज अलग अलग current रेटिंग का है, तो हम लोग क्या करेंगे, पैरेलल में कनेक्ट करेंगे।
तो इसलिए सीरीज कनेक्ट अप्लायंसेस को हम लोग सीरीज में हम लोग नहीं कनेक्ट करते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, appliances has different current rating, different current rating का अप्लायंसेस होता है, इसलिए हम लोग अप्लायंसेस को सीरीज में ना कनेक्ट करके पैरेलल में कनेक्ट करते हैं ताकि अप्लायंसेस को जितना भी रिक्वायरमेंट हो करंट का वो ले सके। नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर बोलता है electrical appliances connected in parallel because it. उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है कि हम लोग पैरेलल में क्यों कनेक्ट करते हैं, क्योंकि पैरेलल में हम लोग को कनेक्ट करने का ये है कि जितना भी अप्लायंसेस है वो अलग-अलग करंट रेटिंग का होता है और उस अप्लायंसेस को जितना रिक्वायरमेंट है वो parallel connection में वो उतना करंट वो ले सके और जितना power है वो power वो ले सके। सीरीज में क्या होता है, करंट रेटिंग सेम होता है, तो करंट रेटिंग सीरीज में हम लोग को सेम नहीं चाहिए, अप्लायंसेस में सेम करंट नहीं चाहिए, हर अप्लायंसेस का अलग-अलग करंट रेटिंग होता है, तो अलग-अलग करंट रेटिंग चाह हम लोगों को चाहिए, इसलिए हम लोग parallel connection करते हैं। तो इसलिए क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर जो होगा वो ऑप्शन फोर होगा, makes the operation of appliances independent of each other, यानी अप्लायंसेज जो है वो एक दूसरे से एक दूसरे के कंपैरिजन में अलग-अलग करंट लेता है और इसलिए हम लोग को जो है वो इंडिपेंडेंट काम करे, इस कारण से हम लोग अप्लायंसेस को अलग-अलग कनेक्शन करते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव में एक सर्किट है, इस सर्किट में दिया हुआ है एक 14.5 ओम का रेजिस्टेंस लगा हुआ है, उसके सीरीज में 25.5 और थर्ड जो है वो 60 ओम का रेजिस्टेंस लगा हुआ है, ठीक है। तो इसमें पूछ रहा है कि 14.5 ओम का जो रजिस्टर लगा हुआ है उसमें कितना voltage ड्रॉप होगा। तो हम लोगों को पता है सीरीज सर्किट में करंट सेम होता है, voltage रेटिंग अलग-अलग होता है, तो हर रेजिस्टेंस का जो अलग-अलग voltage ड्रॉप होगा। तो इसीलिए हम लोग यहाँ पे पूछ रहा है 14.5 ओम का जो रेजिस्टेंस लगा हुआ उसमें कितना voltage ड्रॉप होगा वो हम लोग को बताइए। तो इसमें सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इसमें सबसे पहले हम लोग टोटल सर्किट का रेजिस्टेंस निकालेंगे। टोटल सर्किट का रेजिस्टेंस यानी 14.5 प्लस 25.5 प्लस 60, ठीक है। तो इसको जोड़ेंगे तो कुछ निकल के आएगा, 100 ओम निकल के आएगा। तो आर इक्विवेलेंट निकल गया हम लोग का 100 ओम, ठीक। और voltage हम लोग को पता है 200 वोल्ट। तो टोटल सर्किट करंट निकल के आ गया। टोटल सर्किट करंट क्या हो गया, I is equal to V by R. V हो गया 200 वोल्ट बाई करंट हो गया 100। तो देखेंगे हम लोग को दो एम्पियर निकल के आया करंट। ये करंट हम लोग निकाल लिए और टोटल सर्किट का रेजिस्टेंस निकाल लिए। अब हम लोग यहाँ का जो है voltage ड्रॉप निकालेंगे। तो पिछले क्लासेस में मैंने बताया था voltage divide and rule. Voltage divide and rule कैसे करते हैं। अगर हम लोग को इसके अक्रॉस voltage निकालना है, वी 14.5 में अगर निकालना है voltage ड्रॉप, तो मेन voltage क्या हो गया, मेन voltage लिखेंगे यहाँ पर इनटू जिसके अक्रॉस निकालना है उसका वैल्यू लिखेंगे, यानी 14.5 बाई टोटल सर्किट का जो आर इक्विवेलेंट होगा वो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे। तो क्या निकल के आएगा, टोटल सर टोटल voltage जो हो गया वो 200 वोल्ट हो गया इंटू 14.5 हो गया बाय हो गया, आर इक्विवेलेंट कितना निकल के आया 100, इससे हम लोग काटेंगे टू बार में। अब जो 14.5 है, 14.5 को हम लोग इंटू करेंगे 2 से तो निकल के आएगा 29 वोल्ट, ठीक है। तो इस voltage डिवाइड एंड रूल से हम लोग हम लोग इस सर्किट को Solve कर सकते हैं। तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो 29 वोल्ट होगा। कैसे हम लोग निकालें, तो मान लीजिए इसके अक्रॉस निकालना है वी 14.5, तो मेन voltage क्या हो गया, मेन voltage 200 वोल्ट हो गया, 200 वोल्ट इंटू जिसके अक्रॉस निकालना है उसका resistance निकल लिख लेंगे 14.5 बाई टोटल सर्किट का resistance कितना निकल के आया, वो निकल के आया 100 ओम। अब इसको हम लोग काटम कुटुम करेंगे तो निकल के आएगा कुछ, और निकल के आएगा 14.5 को अगर 2 से हम लोग इंटू करेंगे तो निकल के आएगा 29 वोल्ट, ठीक है। इतना समझ गए। तो आज के क्लासेस में इतना ही दोस्तों। आई होप कि जितना मैंने आप लोग को समझाया वो अच्छे से समझ आया हो, और जो समझ में ना आए तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं कि सर ये समझ में नहीं आया है, या फिर जो भी और भी क्वेश्चन है वो आप हमें बताएं, ठीक है। तब तक के लिए जितना भी इस वीडियो को देख रहे हैं वो प्लीज़ जितना हो सके अपने दोस्तों, भाइयों, अपने सोशल मीडिया में शेयर करें, ताकि और लोग को भी हमारे जो जो हम लोग नॉलेज दे रहे हैं, फ्री के नॉलेज जो दे रहे हैं वो सबको मिल सकें और अपने कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए प्रिपरेशन अच्छे से कर सकें। तो जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें, और वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। और अभी तक जिन लोगों ने इस Appliedstudy को सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे क्लिक कर लें। तब तक के लिए आप इस कोविड सिचुएशन में हमारे साथ बने रहें और हमारे वीडियोज़ को देखते रहें। तब तक के लिए आप घर पे रहें, सेफ रहें। थैंक यू। जय हिंद दोस्तों।